Hello students, welcome again to learn with Ditiman. Last video हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा था, कहां से कहां तक जो है इसका विस्तार हुआ। उसके बाद हम देखेंगे कि लोदी वंश की समाप्ति के बाद जो है वो बाबर आता है भारत और mugal samrajya की नींव रखी जाती है। तो आज इस चैप्टर में mugal samrajya के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। शॉर्ट में ही पढ़ेंगे क्योंकि क्लास छोटी है। जैसे जैसे हम बड़ी क्लासेस की तरफ जाएंगे और भी चीजें डिटेल में आती जाएंगी। इससे पहले के वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं, प्लेलिस्ट में फोल्डर बना हुआ है तो आप देखिएगा, सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए बिल्कुल आपका समय खराब ना करते हुए स्टार्ट करते हैं चैप्टर mugal samrajya के बारे में। मध्यकाल में किसी भी शासक के लिए भारतीय उपमहाद्वीप जैसे बड़े क्षेत्र पर जहां लोगों एवं संस्कृतियों में इतनी अधिक विविधताएं हो, शासन कर पाना अत्यंत ही कठिन कार्य था। ये बात की जा रही मध्यकाल की, ठीक है, दिल्ली सल्तनत के समय की। अपने पूर्ववर्तियों के विपरीत जो मुगलों ने एक साम्राज्य की स्थापना की और जो कार्य उन्होंने छोड़ दिया था उसे पूरा किया, जो अब तक केवल छोटी अवधियों के लिए ही संभव जान पड़ता था। 16वीं सदी के उत्तरार्ध से उन्होंने दिल्ली और आगरा यहां से अपना राज्य का विस्तार शुरू किया। किसने? मुगलों ने। और 17वीं शताब्दी के लगभग संपूर्ण महाद्वीप पर अधिकार प्राप्त कर लिया। उन्होंने प्रशासन के ढांचे और शासन संबंधी जो विचार लागू किए वे उनके राज्य के पतन के बाद भी टिके रहे। यह एक ऐसी राजनीतिक धरोहर थी जिसके प्रभाव से उपमहाद्वीप में उनके पश्चात आने वाले शासक अपने को अछूता न रख सके। आज भारत के प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर मुगल शासकों के निवास स्थान दिल्ली के जो लाल किला है इसकी प्राचीर से ही राष्ट्र को संबोधित करते हैं। ठीक है, ये देखो लाल किला है, कहाँ पर है? दिल्ली। ठीक है, तो यहीं से जो है राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया गया है किस तरीके से मुगलों ने जो है वो 17वीं शताब्दी तक आते आते जो है वो अपना पूरा शासन जो है यहाँ पर जमा लिया। ठीक है, दिल्ली से, आगरा से और फिर संपूर्ण भारत। मुगल कौन थे? मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। ठीक है, माता की ओर से वे चीन और मध्य एशियाई के मंगोल शासक चंगेज खान। चंगेज खान का नाम आपने पहले भी सुना है। चंगेज खान जो है उसके आक्रमण से बचने के लिए अलाउद्दीन खिलजी अभियान करता है और मोहम्मद बिन तुगलक करता है। ठीक है, तो ये वही चंगेज खान है। तो चंगेज खान की मृत्यु जो है 1227 में हुई। इसके उत्तराधिकारी थे इसकी माता की ओर से जो थे, और पिता की ओर से वे ईरान, इराक और वर्तमान तुर्की के शासक तैमूर इनके वंशज के थे और इनकी मृत्यु बताई गई है 1404 में। ठीक है, परंतु मुगल अपने को मुगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे क्योंकि चंगेज खान का इतिहास जो है वो बहुत खराब था। ठीक है, तो इस वजह से मुगल जो है वो अपने आप को जो चंगेज खां के वंशज कहलाना पसंद ही नहीं करते थे। उसके बाद देखिए चित्र 2 है, तैमूर उसके उत्तराधिकारी और मुगल सम्राटों का एक लघु चित्र।
मध्य में तैमूर हैं, ये देखिए मध्य में जो है वो तैमूर हैं और इनके जो है वो उत्तराधिकारी जो है यहाँ बैठे हुए हैं। दाहिनी ओर जो है उसका पुत्र जो है वो मीरन साहब बैठा हुआ है, जो प्रथम मुगल सम्राट बाबर का लकड़ दादा था। उसके बाद अबू सैद बाबर के दादा, तैमूर के जो है वो बाईं ओर जो है वो सुल्तान मोहम्मद मिर्जा और उमर शेख हैं। और तैमूर के जो दाहिनी ओर जो है वो तीसरे, चौथे, पांचवें व्यक्ति जो है मुगल सम्राट बाबर, अकबर और शाहजहां हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो है वो आप जो है इनके वंशजों के बारे में जो है वो चित्रों को देख सकते हो। और उसी दाईं ओर क्रम में हुमायूं, जहांगीर और औरंगजेब हैं। ठीक है, तो इनके पूर्वजों के बारे में बताया गया है। तो ये तैमूर वंश के अपने आप को कहलाना पसंद ज्यादा करते थे, क्योंकि तैमूरों का इतिहास जो है वो काफी अच्छा कहा जाता है। इन्होंने अपनी वंशावली का प्रदर्शन चित्र बनवाकर किया। ठीक है, जैसा कि हमने चित्र में देख लिया है। प्रत्येक मुगल शासक ने तैमूर के साथ अपना चित्र बनवाया। चित्र एक को देखिए जो तैमूर और मुगलों के समूह में तस्वीर प्रस्तुत करता है। तो हमने जान लिया है मुगल कौन थे। अब हम जानेंगे मुगल सैन्य अभियान के बारे में। तो प्रारंभ कहां से होता है? बाबर से। प्रथम मुगल शासक है बाबर, 1526 से 1530। इसने जब 1494 में फरगाना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त किया तो उसकी उम्र बहुत कम थी, 12 वर्ष। ठीक है, 12 वर्ष में ही ये गद्दी पर बैठ गया। मंगोलों की दूसरी शाखा उज़बेकों के आक्रमण के कारण उसे अपनी पैतृक गद्दी जो थी उसको छोड़नी पड़ी। अनेक वर्षों तक भटकने के बाद उसने 1504 में काबुल पर कब्जा कर लिया। ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखना है कि फरगना की गद्दी पर जो है वो बैठ जाता है 1494 में। सबसे पहला जो है ये किस पर कब्जा करता है? काबुल पर 1504 में। ठीक है, ये पहला अभियान, ये ध्यान में रखना है। उसने 1526 में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी, दिल्ली सल्तनत का था जो सुल्तान, इसको पानीपत में हराया और दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लिया था। ठीक है, तालिका एक में मुगलों के प्रमुख सैन्य अभियानों को दिखाया गया है, इसे ध्यान से पढ़िए। क्या आप इस लंबे घटनाक्रम में कोई पुनरावृत्ति ढूंढ सकते हैं? उदाहरण के लिए आप ये गौर करेंगे कि अफगान और मुगल सत्ता के लिए तात्कालिक खतरा थे। जो अफगान जो थे शेरशाह सूरी, ठीक है, मुगल सत्ता के लिए तात्कालिक खतरा थे। मुगलों और अहोम तो अध्याय 7 में देखेंगे, सिखों के बारे में अध्याय 8 में और 10 में देखेंगे, मेवाड़ और मारवाड़ के बारे में 9 में देखेंगे। इनके संबंधों पर भी गौर किए कि इनके साथ जो है वो मुगलों के कैसे संबंध रहे। सफाविद ईरान से अकबर और हुमायूं के संबंधों में क्या अंतर था? क्या औरंगजेब के शासनकाल में गोलकुंडा और बीजापुर के अधिग्रहण से दक्कन में युद्ध का अंत हो पाया या नहीं? तो इसमें जो है वो आप लोगों के नोट करने की कोई भी बात नहीं है। नोट करने की बात क्या है? एक तो मुगल कौन थे वो आपको नोट करना है। ठीक है, एक बार मैं आप लोगों को बता देती हूँ जो भी नोट्स बनाते हैं।
तो स्टार्टिंग में जो है आप लोग इस वाले पॉइंट में तो कुछ भी नहीं था जिसको आप लिखे। यहाँ पर आप नोट्स में लिखिएगा कि मुगल कौन थे, तो मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे, ठीक है। इनकी माता जो है मंगोल शासक चंगेज खां इनकी उत्तराधिकारी थी और पिता जो थे वह तैमूर के वंशज थे, ठीक है। तो ये मुगल जो है अपने आप को मंगोल यानी माता के वंशज का कहलाना पसंद इसलिए नहीं करते थे क्योंकि चंगेज खां का इतिहास खराब था, ठीक है। कई लोगों को जो है उसने मारा काटा था, तो पिता के वंशज का जो है वो कहलाना जो पसंद करते थे, ठीक है। और तैमूर शासकों ने जो 1398 में दिल्ली पर कब्जा किया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है बात है, इसीलिए मुगल तैमूर वंश को मान रहे थे। उसके बाद जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट लाइन रहेगी लिखने की कि बाबर जो है वह 1494 में जब 12 वर्ष का था फरगना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त करता है, ठीक है। 1504 में जो है वो काबुल पर सबसे पहली बार जो है वो कब्जा 1504 में किया था इसने काबुल पर, ये याद रखना है। 1526 में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत के युद्ध में इसने हराया था और उसके बाद दिल्ली और आगरा पर इसने कब्जा किया। ये हो गई आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट लाइन लिखने की। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तालिका 1, मुगल सम्राट प्रमुख अभियान और घटनाएं। डायरेक्ट यहाँ पर जो है वो आपको दिए गए हैं, जैसे कि बाबर 1526 से 1530 तक, तो इसने 1526 में पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी को हराया और अफगान समर्थकों को हराया। 1527 में क्या किया, खानवा में राणा सांगा राजपूत शासक जो है इनको हराया, इनके समर्थकों को हराया। 28 में लगातार जो है इसने युद्ध किए, बाबर ने अभियान किए और चंदेरी में जो है राजपूतों को हराया। अपनी मृत्यु से पहले दिल्ली और आगरा में मुगल नियंत्रण स्थापित इसने किया, ठीक है। तो बाबर के ये जो तीन मेन अभियान जो एग्जाम में पूछे जाते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ऐसे ही लिखना है आपको, 1526 पानीपत का युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के साथ, ऐसे ही 1527 खानवा का युद्ध राणा सांगा और बाबर, 1528 चंदेरी का युद्ध जो कि मेदिनी राय के साथ लड़ा बाबर ने। नेक्स्ट देखो हुमायूं, इसका बेटा हुमायूं, इसका समय है 1530 से 1540। उसके बाद जो है ये छोड़ के चला जाता है क्योंकि शेरशाह सूरी जो है उसका समय है। 1555 से 1556 तक इसका फिर से शासन रहता है। हुमायूं ने अपने पिता की वसीयत के अनुसार जायदाद का बंटवारा किया। प्रत्येक भाई को एक प्रांत मिला। इसने अपने भाइयों में अपनी संपत्ति का बंटवारा किया वसीयत का। उसके भाई मिर्जा कामरान की महत्वाकांक्षाओं के कारण हुमायूं अपने अफगान प्रतिद्वंदियों के सामने जो है फीका पड़ गया। अब जब इसने वसीयत को बांट दिया एक दूसरे में तो वैसे ही कमजोर पड़ जाना था, ठीक है। जब एक चीज जो है वो एकजुट होती है तो ज्यादा मजबूत होती है। शेर खान ने हुमायूं को दो बार हराया, ठीक है। ये रही इंपॉर्टेंट लाइन लिखने के लिए। हुमायूं को दो बार हराया, कब कब हराया? 1539 में चौसा के युद्ध में, 1540 में कन्नौज के युद्ध में। तो इसमें ये हार जाता है।
और ये कहाँ चला जाता है? ईरान भाग जाता है। सेकंड देखो कि ईरान में हुमायूं ने सफाविद शाह की मदद ली। उसने 1555 में दोबारा आकर दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया। युद्ध में नहीं जीता, जब शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई तो इस वजह से गद्दी खाली हो गई, तो ये आ गया। परंतु उससे अगले वर्ष जो है, एक ही वर्ष जो है, इस इमारत में एक दुर्घटना में जो है इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, किस इमारत में? इस इमारत में, ठीक है, जो इसने दिल्ली में बनवाई। उसके बाद देखिए हुमायूं का बेटा अकबर है, 1556 से 1605, 13 वर्ष की अल्पायु में अकबर सम्राट बना। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो क्या बन सकता है कि बाबर जो है किस वर्ष में जो है गद्दी पर बैठता है। ठीक है, तो वहां उम्र है 12 और अकबर 13 वर्ष में। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन आप दूर करें। बाबर जो है वह पहले का है, ठीक है, तो उसकी उम्र जैसे कि 12 वर्ष, ऐसे आप याद रख सकते हो। अकबर उसके बाद का समय का है तो 13 वर्ष। उसके शासनकाल को 3 अवधियों में विभाजित किया गया है। किसके? अकबर के। 1556 और 1570 के मध्य अकबर अपने संरक्षक बैरम खां और अपने घरेलू कर्मचारियों से स्वतंत्र हो गया। उसने सूरी और अन्य अफगानी निकटवर्ती राज्यों मालवा, गोंडवाना और अपने सौतेले भाई मिर्जा हाकिम और उजवेगों के विद्रोह को दबाने के लिए सैन्य अभियान चलाए। तो पहले तो अकबर जो है बैरम खां के संरक्षण में रहता है, उसके बाद ये समझदार हो जाता है, फिर ये धीरे धीरे करके जो है वो अपने राज्य को फैलाने के लिए सैन्य अभियान करता है। 1568 में सिसोदियों की राजधानी थी चित्तौड़ और 1569 में रणथंभौर पर इसने कब्जा किया। ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट लाइन हो गई, क्योंकि rajasthan का जीके जो है वो आपको पढ़ना है, तो यहाँ से दो लाइन जो है ये आपको याद रखनी है। चित्तौड़ पर जो है कब्जा किया 1568 में, रणथंभौर पर कब्जा किया 1569 में। 1570 और 85 के बीच में गुजरात के विरुद्ध सैनिक अभियान हुए। इन अभियानों के बाद उसने पूर्व में बिहार, बंगाल, उड़ीसा में अभियान चलाए, जिन्हें 1579 और 80 में मिर्जा हाकिम के पक्ष में हुए विद्रोह ने और जटिल कर दिया। थर्ड जो बांटा गया है इसके शासनकाल को, देखो ऐसे याद रखना है, 1556 और 1570 के मध्य, ठीक है, बैरम खां के संरक्षण से ये आजाद हो गया और उसके बाद जो है मालवा, गोंडवाना, यहाँ चित्तौड़, रणथंभौर पर इसने इसी समय कब्जा किया। 1570 से 1585 जो इसका, इसने बंगाल, बिहार, उड़ीसा में अभियान चलाए। 1585 से 1605 ईस्वी में अकबर के साम्राज्य का बहुत विस्तार हुआ। उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए इसने, सफाविदों को हराकर कांधार ठीक है, जो आप देखते हो भारत के बाहर की बात है, यहाँ पर कांधार पर कब्जा किया, कश्मीर को भी जोड़ लिया। मिर्जा हाकिम का मृत्यु के बाद काबुल को भी इसने अपने राज्य में मिला लिया। तो 1585 से 1605 तक कांधार, काबुल, कश्मीर इसको इसने अपने राज्य में मिलाया। दक्कन में अभियानों की शुरुआत हुई और उसके बाद बरार, खानदेश और अहमदनगर इनके कुछ हिस्सों को भी इसने अपने राज्य में मिलाया था। अपने शासन के अंतिम वर्षों में अकबर की सत्ता राजकुमार सलीम, जो इसका बेटा था, इसके विद्रोह के कारण लड़खड़ा गई। अब तक तो अकबर जो है वो बहुत अच्छे तरीके से जो है वो शासन कर रहा था और इसने जितने भी जो है अभियान चलाए तो इसमें इसको विजय प्राप्त हुई, लेकिन ये मात जो है वो कब खाता है, इसके बेटे के कारण। ठीक है, तो जो सलीम है विद्रोह करता है अपने पिता का। यही सलीम आगे चलकर जो है कौन बना, जहांगीर बना। तो जहांगीर के बारे में देखिए, हर लाइन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर क्योंकि बहुत ही कम दी हुई है। 1605 से 1627, 1605 में अकबर की मृत्यु हो जाती है, बीमारी के कारण होती है अकबर की मृत्यु। जहांगीर ने अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया और मेवाड़ के सिसोदिया शासकों ने अमर सिंह, इसने मुगलों की सेवा स्वीकार की। इसके बाद सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए जो पूर्णतः सफल नहीं हुए। तो ध्यान रखना है कि मुगलों के किस मुगल शासक के समय जो है राजपूत शासकों ने जो है इनकी अधीनता स्वीकार की। तो ध्यान रखना है कि जहांगीर जो मुगल सम्राट है इसके समय अधीनता स्वीकार करते हैं अमर सिंह। कौन है? महाराणा प्रताप के बेटे। जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो बाद में सम्राट शाहजहां बना, ये कहलाए, इसने विद्रोह किया। तो जहांगीर ने अपने पिता अकबर का विद्रोह किया, तभी से सत्ता जो है वो लड़खड़ा गई। अकबर के समय तक जो बहुत अच्छा चल रहा था। उसके बाद जहांगीर का बेटा खुर्रम जो है वह भी यही काम करता है, विद्रोह करता है अपने पिता का। जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने शाहजहां को हाशिए पर धकेलने के प्रयास किए जो असफल रहे। फिर देखो बारी आती है शाहजहां की, 1627 से 1658। दक्कन में शाहजहां के अभियान जारी रहे। अफगान अभिजात खान जहान लोदी ने विद्रोह किया और पराजित हुआ। अहमदनगर के विरुद्ध अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों की हार हुई और ओरछा पर कब्जा कर लिया। उत्तर पश्चिम में बल्ख पर कब्जा करने के लिए उज्बेकों के विरुद्ध अभियान हुआ जो असफल रहा। परिणाम स्वरूप कांधार सफाविदों के हाथ में चला गया और 1632 में अहमदनगर को मुगल राज्य में मिला लिया गया। बीजापुर की सेनाओं ने सुलह के लिए भी निवेदन किया। 1657-58 में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार के लिए झगड़ा शुरू हुआ। अकबर के समय तक सब कुछ सही चल रहा था। उसके बाद जब इनके बेटों ने जो है विद्रोह करना शुरू किया तो धीरे धीरे जो है कमजोर पड़ने लगा मुगल साम्राज्य में। तो यहाँ पर जहांगीर के द्वारा भी जो विद्रोह किया गया पिता का, शाहजहां के द्वारा भी विद्रोह किया, ठीक है। उसके बाद शाहजहां के जो पुत्र थे इनमें आपस में ही लड़ाई हो गई उत्तराधिकार के लिए, 1657 से 58 तक चली। इसमें औरंगजेब इसकी विजय हुई और दारा शिकोह समेत उसके तीनों भाइयों को मौत के घाट उतार दिया गया। तो शाहजहां जो है वो पसंद भी दारा शिकोह को ही करते थे, ठीक है, कि दारा शिकोह जो है वही समझदार है, इसी को जो है वह राजा अगला बनना चाहिए। लेकिन औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में जो है वो कई युद्ध होता है। अंत में दारा शिकोह जो है इसको जो है राजविद्रोह घोषित करके औरंगजेब जो है इसको मौत के घाट उतरवा देता है, बाकी भाइयों को भी मौत के घाट उतरवा देता है। शाहजहां और जो पिता है उसको बाकी जो जिंदगी बचती है तो इसको आगरा में कैद कर लिया जाता है। नेक्स्ट सम्राट है औरंगजेब। औरंगजेब का जो है वो काफी समय तक जो है वो शासनकाल रहा, 1658 से 1707। 1663 में उत्तर पूर्व में अहोमों की पराजय हुई, परंतु इन्होंने 1680 में पुनः विद्रोह किया। उत्तर पश्चिम में यूसुफजई और सिखों के विरुद्ध अभियानों को अस्थायी सफलता मिली। मारवाड़ के राठौड़ राजपूतों ने मुगलों के खिलाफ विद्रोह किया। इसका कारण था कि आंतरिक राजनीति और उत्तराधिकार के मामलों में मुगलों का हस्तक्षेप। तो बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में मैंने आप लोगों को rajasthan जीके में ये चीज पढ़ाई है, किस तरीके से मुगलों का जो है यहाँ पर हस्तक्षेप होता है राजपूत शासनकाल में। मराठा सरदार शिवाजी के विरुद्ध मुगल अभियान प्रारंभ में सफल रहे, परंतु औरंगजेब ने शिवाजी का अपमान किया और शिवाजी आगरा स्थित मुगल कैदखाने में भाग निकले। तो यहाँ आगरा का जो कैदखाना था इसी में जो है वो शिवाजी को भी इन्होंने औरंगजेब ने जो बंदी बनाया था। कई बार जो है वो आप लोगों को ग्वालियर जो है सुनने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर आप याद रख सकते हो कि शाहजहां है, शिवाजी है, दोनों का नाम जो है वो शाह से स्टार्ट होता है। आगरा की में जो है कैदखाना, इसी में जो है इनको बंदी बनाया गया था। लेकिन शिवाजी जो है वह अपनी सूझबूझ से भाग जाते हैं। उन्होंने अपने को स्वतंत्र शासक घोषित करने के बाद मुगलों के विरुद्ध जो है कई अभियान किए। राजकुमार अकबर ने औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया, जिसमें उसे मराठों और दक्कन की सल्तनत का सहयोग मिला। अंततः वह सफाविद ईरान भाग गया। अकबर के विद्रोह के बाद औरंगजेब ने दक्कन के शासकों के विरुद्ध सेनाएं भेजी। 1685 में बीजापुर और 1687 में गोलकुंडा को उसने जो है मुगल साम्राज्य में मिला लिया। 1698 में औरंगजेब ने दक्कन में मराठों और जो छापामार पद्धति का उपयोग कर रहे थे इसके विरुद्ध अभियान का प्रबंध स्वयं किया। औरंगजेब को उत्तर भारत में सिखों, जाटों, सतनामियों, उत्तर पूर्व में अहोमों, दक्कन में मराठों के विद्रोह का सामना करना पड़ा और इसकी मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी के लिए युद्ध शुरू हो गया। ठीक है, तो यहाँ तक जो है वो आप लोग नोट्स में क्या लिखोगे, चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ। कई बच्चे जो है यही पूछते हैं कि नोट्स हम जो है कैसे बनाएं। तो इसमें जो है वो आपको बिल्कुल मैंने आपको बता दिया है कि बाबर के जो है वो तीन महत्वपूर्ण युद्ध जो है वो याद रखने हैं, 1526, 1527, 1528। ठीक है, हुमायूं जो है इसका समय जो है 1530 से 40, उसके बाद 1555 से 1556। ठीक है, दो युद्ध याद रखने शेर खान के विरुद्ध जो थे 1539 का चौसा का युद्ध और 1540 में कन्नौज का युद्ध।
अकबर का याद रखिएगा, अकबर जो है 13 वर्ष की आयु में जो है सम्राट बन जाता है। उसके बाद कई अभियान जो है ये चलाता है। तीन शासन, इसके जो शासनकाल को 3 अवधियों में बांटा गया है, 1556 से 1570, ठीक है। तो ये जो है कहाँ कहाँ जो है मालवा, गोंडवाना, ठीक है, चित्तौड़, रणथंभौर, इस पर कब्जा करता है। 1570 से 85 में बंगाल, बिहार, उड़ीसा। 1585 से 1605 कांधार, काबुल और कश्मीर, ठीक है। नेक्स्ट जहांगीर के बारे में लिखोगे आप कि जहांगीर जो है इसने अपने पिता जो है अकबर, ठीक है, इसका विद्रोह किया था। उसके बाद जो है इसने मेवाड़ में अमर सिंह जो है इनके साथ संधि की थी, जो कि पहली जो है मुगल मेवाड़ संधि कहलाती है। ये रही इंपॉर्टेंट लाइन। शाहजहां के बारे में क्या लिखना है कि शाहजहां जो है इन्होंने अहमदनगर जीता, बीजापुर जीता, ठीक है। नेक्स्ट औरंगजेब, तो उत्तराधिकार का युद्ध जो होता है औरंगजेब के समय होता है। इसने 1685 में बीजापुर, 1687 में गोलकुंडा को अपने साम्राज्य में मिलाया, ठीक है। शिवाजी को आगरा का जो किला है उसमें कैद किया। ये इंपॉर्टेंट हो गई, ठीक है। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम पहले इस मैप की बात करेंगे और उसके बाद जो हम इनके उत्तराधिकार की मुगल परंपराएं किस प्रकार की थी इसकी बात करने वाले हैं। तो जितना पढ़ाया है इसको आप रिवाइज करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.